नमस्कार दोस्तों, welcome to world affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम कवर करेंगे भारतीय नौसेना के सारे युद्ध अभ्यास। इस टाइप की वीडियो मैं बना चुका हूं भारतीय थल सेना के लिए भी। यहाँ पे आप देखोगे ऑल इंडियन आर्मी एक्सरसाइजेस। ये जो वीडियो का लिंक है मैं कोशिश करूंगा आपको मिल जाए in the comment section below, और मैं एक प्रॉपर प्लेलिस्ट बना लूंगा जहां पे आपको सारी जो डिफेंस वीडियोस हैं इन the future जो भी आएगी वो सब आपको मिल जाए एक पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में ऑन World Affairs. और बहुत ही जल्द मैं एयरफोर्स की भी सिमिलर टाइप की जो वीडियो है ये ले आऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि भारत, सिंगापुर और थाईलैंड, इन तीनों कंट्रीज की जो नौसेना है ये करती है सिडमैक्स के नाम से एक युद्ध अभ्यास। आपको बताना है कि सिडमैक्स ट्राइलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज इसकी शुरुआत किस साल में हुई थी। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option option D 2019 is the right answer. ये काफ़ी न्यूज़ में रहा कुछ साल पहले क्योंकि इसकी शुरुआत हुई है फ्रॉम इंडिया। इंडियन नेवी ने सबसे पहले इसको होस्ट किया पोर्ट ब्लेयर में 2019 में। जो इसका सेकंड एडिशन है ये होस्ट किया था सिंगापुर ने, और जो थर्ड एडिशन है ये होस्ट किया जाएगा 2021 में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें देखो तीनों जो ये नौसेनाएं हैं कोशिश करते हैं कि अपनी इंटर ऑपरेबिलिटी इंप्रूव करें, मतलब कि भविष्य में मान लो कि मिलकर लड़ना है, कहीं पर साइक्लोन आ गया, सुनामी आ गई, मिलकर ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट्स करने हैं, लोगों की जान बचानी है, तो उसके लिए प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो, कम्युनिकेशन हो कि नौसेना यहाँ पर काम करती कैसे है, तो उसके लिए लॉन्च करी गई है सिटमैक्स। Very important. Now Singapore और थाईलैंड है कहाँ पर, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप नोटिस करेंगे ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे है अंडमान सी, और यहाँ पे आप देखोगे आपको दिख रहा होगा पोर्ट ब्लेयर। सबसे पहला जो ये युद्ध अभ्यास है ये हुआ था पोर्ट ब्लेयर में। उसके बाद हाल ही में 2020 में ये हुआ सिंगापुर के करीब। अच्छा, सिंगापुर के करीब यहाँ पर जो ये स्ट्रेट है इसका नाम क्या है, ये है मलक्का स्ट्रेट। और उसके बाद अब मोस्ट प्रॉब्ली हो सकता है कि 2021 में ये होगा थाईलैंड के करीब, और थाईलैंड में भी कहाँ पर, गल्फ ऑफ थाईलैंड के आसपास। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, make sure to remember this. Okay, so बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि एक्सरसाइज मालाबार, सबको पता है मालाबार नेवल एक्सरसाइज काफी न्यूज में रहती है, इसकी शुरुआत कब हुई थी, किस साल मालाबार एक्सरसाइज की शुरुआत हुई थी, ये यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। ये आपके ऑप्शंस हैं और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन बी 1992 में हुई थी मालाबार एक्सरसाइज की शुरुआत। और इनिशियली देखो ये एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज नहीं थी। आज के समय तो हमें पता है कि Malabar naval exercise India, Japan और यूएसए, मगर प्राइमरली ये थी टू कंट्रीज की नेवल एक्सरसाइज इन 1992। बाद में कॉपरेशन इसकी इंप्रूव होती गई। कई साल बाय the way ये एक्सरसाइज हुई भी नहीं, जब चाइना का राइज यहाँ पे बहुत ज़्यादा हो गया उसके बाद इंडिया और यूएस ने मालाबार को रेगुलरली कंडक्ट किया। और मैं आपको ये बता दूं कि ये एक ट्राइलैटरल नेवल एक्सरसाइज बनी थी 2015 में। जापान ने इसको ज्वाइन किया था 2015 में, और 2020 में इस एक्सरसाइज का जो 24वां एडिशन था ये होस्ट किया था इंडियन नेवी ने इन टू फेजेस। और जो 2020 का एडिशन था ये खास इसलिए था क्योंकि यहाँ पर कई सालों के बाद ऑस्ट्रेलिया ने इसको फिर से ज्वाइन किया, और इसलिए इंटरनेशनली काफ़ी बार इस युद्ध अभ्यास को यह भी कहा गया कि ये है क्वाड एक्सरसाइज। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम, इसको याद रखना। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। बहुत अच्छा सवाल है, यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि नसीम अल बहर ये है एक बाइनियल नेवल एक्सरसाइज। बाइनियल मतलब कि दो साल में एक बार होने वाली, ठीक है। नसीम अल बहर ये भारतीय नौसेना कंडक्ट करती है किस देश के साथ? ओमान, सऊदी अरेबिया, यमन या फिर यूएई। नाउ सही उत्तर यहाँ पे है option, option A, Oman is the right answer. और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है ओमान, ठीक है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये सऊदी अरेबिया, ये यमन है और यहाँ पे है ओमान। इससे पहले काफ़ी बार ये जो युद्धाभ्यास है ये हो चुका है गल्फ ऑफ ओमान में। इस बार 2020 में ये हुआ था गोवा में, गोवा के कोस्ट में इंडिया ने इसको होस्ट किया था। और इंडिया और ओमान की एक आर्मी की भी एक्सरसाइज होती है, इसका नाम है अल नगा, ठीक है। ये है आर्मी वाली, ऑलराइट। और जो नेवी की है ये है Naseem Al Bahr, very important for exam perspective. So next question आपसे यहाँ पर ये पूछ रहा है कि इंडियन नेवी और बांग्लादेश नेवी की एक बायलैटरल एक्सरसाइज होती है बोंगो सागर। आपको ये बताना है कि बोंगो सागर सबसे पहले कब शुरू हुई थी। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन डी। देखो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये सब नेवल एक्सरसाइजेज रिसेंटली स्टार्ट हुई हैं, तो इसलिए आपसे पूछ सकते हैं कि इसकी शुरुआत कब हुई थी। और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, 2019 में हुई थी इसकी शुरुआत। ये काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। लोग एज्यूम कर लेंगे कि most probably India Bangladesh naval exercise काफ़ी पुरानी होगी नाइनटीन एटीज़ नाइन्टीज़ से, क्योंकि दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस काफ़ी अच्छे हैं, मगर मोस्ट रिसेंटली इसकी शुरुआत हुई थी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, इसको याद रखना एग्जाम पर्सपेक्टिव से। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि tri service exercise, tri service मतलब जहाँ पे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों इन्वॉल्व होती हैं। ट्राई सर्विस एक्सरसाइज इंदिरा ये होती है इंडिया और किस और कंट्री के बीच में। इजी क्वेश्चन है मगर फिर भी काफ़ी बार एग्जाम में आ चुका है। सही आंसर यहाँ पे है रशिया। और ये क्वेश्चन बाय द वे मैंने जो आर्मी वाली वीडियो है उसमें भी कवर किया है। और इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि 2003 में जब इसकी शुरुआत हुई थी तब ये थी एक नेवल एक्सरसाइज, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बाद में 2017 में इसको बना दिया गया एक ट्राई सर्विस एक्सरसाइज, ठीक है, 2017 में। और इंडिया आज के समय सिर्फ दो देशों के साथ करता है ट्राई सर्विस एक्सरसाइज, एक तो है रशिया और दूसरा देश है यहाँ पर यूएसए। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं भारतीय नौसेना और इंडोनेशियन नौसेना की बायलैटरल मैरीटाइम एक्सरसाइज समुद्र शक्ति ये कंडक्ट की जा रही है किस साल से? और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन डी अगेन 2018 में। आप अगर नोटिस करेंगे, आप पैटर्न देखो, लगातार इंडिया ने 2017 से लेकर 2020 के आसपास अपने बहुत सारी जो नेबरिंग कंट्रीज हैं या फिर जो साउथ ईस्ट एशिया की कंट्रीज हैं उनके साथ किसी ना किसी टाइप की एक मिलिट्री एक्सरसाइज स्टार्ट करी है, तो इसलिए एग्जाम पर्सपेक्टिव से यह है सुपर इंपॉर्टेंट। तो 2008 से शुरू हुई है समुद्र शक्ति और यहाँ पे पार्टिसिपेट करती है भारतीय नौसेना और इंडोनेशियन नौसेना। और इसका जो लेटेस्ट एडिशन है 2019 में ये हुआ था बे ऑफ बंगाल में। फोकस देखो यहाँ पे दिया जाता है एंटी सबमरीन वॉरफेयर पे, क्योंकि दोनों इंडिया और इंडोनेशिया दोनों काफी हद तक चिंतित हैं चाइनीज सबमरीन्स की बढ़ती संख्या को लेकर, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, make sure to remember this.
सो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यहाँ पे ये पूछ रहा है कि इंडिया और फ्रांस की नेवीज मिलकर कंडक्ट करती है एक्सरसाइज वरुण। आपको ये बताना है इसकी शुरुआत कब हुई थी। नाउ सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन बी 1983 में। जी हाँ, इंडिया फ्रांस के रिलेशंस काफ़ी पुराने और इंटरेस्टिंग बात यह है कि उस टाइम इस एक्सरसाइज का नाम वरुण था नहीं, इसका नाम चेंज किया गया था 2001 में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से इसको याद रखना। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं एक major biennial bilateral exercise India और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जिसका नाम है ऑस इंडेक्स, ये सबसे पहले किस साल में हुई थी? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी 2015 में शुरू हुई थी ऑस इंडेक्स। और बाइनियल मतलब कि ये होती है दो साल में एक बार। इसका लेटेस्ट एडिशन हुआ था 2019 में near the coast of Visakhapatnam. So आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि इंडियन नेवी कंडक्ट करती है एक्सरसाइज ज़ाइर अल बहर किस देश के साथ? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन बी कतर। भारत और कतर के बीच में होती है ज़ाहिर अल बहर मतलब कि रोर ऑफ the सी। इसकी भी शुरुआत बिल्कुल रिसेंटली हुई थी। इसका जो इनॉग्रल एडिशन है ये हुआ था नवंबर 2019 में, काफी न्यूज में था ये। सो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि 2020 में इंडिया और सिंगापुर ने कंडक्ट किया था अपनी नेवल एक्सरसाइज को जिसका नाम है सिम्बेक्स 2020। आपको बताना है कि ये इसका कौन सा एडिशन था और ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी 27th addition हाल ही में पूरा हुआ है ऑफ सिम्बेक्स 2020। और ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था अंडमान सी में। इससे पहले जो 2019 का एडिशन था ये काफी तक न्यूज में भी था क्योंकि ये एडिशन हुआ था साउथ चाइना सी में और इस युद्ध अभ्यास की शुरुआत हुई थी 1994 में। काफी इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये भी आप मेमोराइज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। I B S A M A R ये है एक मल्टी नेशन मैरीटाइम एक्सरसाइज, बहुत सी कंट्रीज पार्टिसिपेट करती हैं। आपको यहाँ पर यह बताना है कि इसमें इंडिया ने कब से पार्टिसिपेट करना शुरू किया था। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन बी 2006 से यहाँ पे पार्टिसिपेट करना शुरू किया था भारत ने। और I B S A M R में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है? यहाँ पर पार्टिसिपेशन होती है इंडिया, ब्राजील और साउथ अफ्रीका की। जो छठा एडिशन है इस युद्धाभ्यास का ये हुआ था नियर साउथ अफ्रीका। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं एक्सरसाइज ककाडू, ये एक multilateral regional maritime engagement exercise है जिसमें इंडिया भी पार्टिसिपेट करता है। आपको बताना है कि किस साल एक्सरसाइज ककाडू की शुरुआत हुई थी और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी 1993 में हुई थी इसकी शुरुआत। और इसके नाम से पता लग रहा है कि यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया का काफी बड़ा रोल है, तो ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे पार्टिसिपेट करता है। उसके अलावा Bangladesh, Canada, France, Indonesia, Japan, various countries participate करती हैं, टोटल 27। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एक्सरसाइज ककाडू।
नाउ ये तो है नेवी की। इसी तरीके से एक और युद्ध अभ्यास होता है एयरफोर्स के लिए पिच ब्लैक के नाम से, ये भी होस्ट करता है ऑस्ट्रेलिया और ये युद्ध अभ्यास चल रहा है 1993 से। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि RIMPAC, the rim of the Pacific exercise, ये है दुनिया की सबसे बड़ी इंटरनेशनल मैरीटाइम वॉरफेयर एक्सरसाइज। इसका पहला एडिशन किस साल में हुआ था? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, 1971 में हुआ था रिमपैक का पहला एडिशन। और रिमपैक को कहा जाता है दुनिया की सबसे बड़ी इंटरनेशनल मैरीटाइम वॉरफेयर एक्सरसाइज। ये आपसे पूछ सकते हैं, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। और ये हर साल नहीं होती, ये होती है दो साल में एक बार। और यहाँ पे कई कंट्रीज ऑब्जर्वर नेशंस हैं और इंडिया भी यहाँ पर है एक ऑब्जर्वर कंट्री। जो मेन पार्टिसिपेटिंग कंट्रीज हैं यहाँ पर ये है ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और यूएस। और जो थीम है रिमपैक 2020 का, ये था कैपेबल अडेप्टिव पार्टनर्स। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि Milan biennial multilateral naval exercise ये शुरू हुई थी किस साल में? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन बी, 1995 में शुरू हुई थी Milan biennial multilateral naval exercise. Next question आपसे यहाँ पर यह पूछ रहा है कि इंडियन नेवी कंडक्ट करती है मैरीटाइम एक्सरसाइज स्लीनेक्स किस देश के साथ? स्लीनेक्स आपको बताना है कि हम कंडक्ट करते हैं किस देश के साथ। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option, option C Sri Lanka. India Sri Lanka की जो जॉइंट मैरीटाइम एक्सरसाइज है इसका नाम है स्लीनेक्स। इसकी शुरुआत हुई थी 2005 से और हाल ही में जो इसका लेटेस्ट एडिशन है 2020 में, ये था इसका टोटल एट्थ एडिशन। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि India Thailand coordinated patrol Indo Thai CORPAT, ये युद्ध अभ्यास इंडियन नेवी और रॉयल थाई नेवी कंडक्ट कर रही है किस साल से? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन ए 2005 से कॉर्पाट कंडक्ट की जा रही है। ये काफी न्यूज में भी रहती है CORPAT between India and Thailand. और इसमें देखो मेन फोकस होता है यूनक्लॉस पर। यूनक्लॉस है United Nations Convention on Laws of the Sea. ये आप कह सकते हैं युद्ध अभ्यास एक रिमाइंडर होता है, अ, चाइना को कि आप लोग साउथ चाइना सी को कंप्लीटली कंट्रोल करते नहीं हैं और इंडिया और थाईलैंड और इंडिया और थाईलैंड ये दोनों बिलीव करते हैं यूनक्लॉस के सिद्धांतों पर। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि इंडियन नेवी डे को हम कब ऑब्जर्व करते हैं और इसका रीजन क्या है। ऐसी सिमिलर वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊंगा इंडियन एयरफोर्स और नेवी के लिए भी। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है for UPSC, SSC, CDS, state PCS exams and a lot of other exams. और बाय the way आप इन एग्जाम्स की अगर तैयारी कर रहे हैं, चाहे यूपीएससी हो, एसएससी हो, सीडीएस एग्जाम हो, आप परचेज कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। लाइव क्लास यहाँ पे आपको मिलेगी। सिंपली जाओ Unacademy डॉट कॉम पे या फिर Unacademy की ऐप पर क्लिक करो एग्जाम पर। आप यहाँ पे Hindi course, English course, Hinglish course, मतलब कि दोनों लैंग्वेज का मिक्सचर हर लैंग्वेज में आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। मगर जो प्राइस यहाँ पे लिखा है ये पे मत कर देना, यूज करो यहाँ पर कोड PD10 और आपको मिलेगा सीधा 10% discount. So use the code PD10 and save money.
सो स्टार्ट करते हैं हम फर्स्ट क्वेश्चन से, और बिल्कुल हम यहाँ पे एमसीक्यू फॉर्म में डिस्कस करेंगे इन military exercises को। ऐसा नहीं है कि मैं आपको बस बताऊंगा कि ये युद्ध अभ्यास है इस कंट्री के साथ और फिर आगे हम बढ़ जाएंगे। प्रॉपर डिस्कशन होगा, कंट्री के बारे में भी मैं आपको यहाँ पे कुछ जानकारी दूंगा। क्वेश्चन यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है कि 2020 का जो एडिशन था joint military exercise Ajay warrior का, ये इसका कौन सा एडिशन था? क्या ये इसका तीसरा एडिशन था, पांचवा, छठा या फिर नौवां? सही उत्तर यहाँ पे है option option B, fifth version. Ajay warrior एक बहुत ही इंपॉर्टेंट military exercise है बिटवीन इंडिया और यूके। दोनों देशों की जो थल सेना है ये यहाँ पे पार्टिसिपेट करती है और मोस्ट रिसेंटली 2020 में ये युद्ध अभ्यास हुआ था यूके में। यूके में भी एक जगह है सेल्सबरी प्लेन्स में, यहाँ पे हुआ था ये युद्ध अभ्यास। Now global fire power index को अगर हम देखें तो वहां पर यूके की रैंक क्या है? इंडिया की तो यहाँ पर रैंक है फोर्थ, यूके की यहाँ पे रैंक है एट्थ। अच्छा, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के बारे में मैं आपको बताता रहूंगा इस वीडियो में। हालांकि एग्जाम के लिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स, क्योंकि इससे इतने क्वेश्चन आते नहीं है, मगर इससे आप समझ पाएंगे कि इस कंट्री की मिलिट्री स्ट्रेंथ कितनी है। और by the way global fire power index में ये लोग आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों की स्ट्रेंथ काउंट करते हैं। और यूके की अगर हम बात करें तो पिछले कई सालों में लगातार इनकी जो थल सेना है, आर्मी है, इसका साइज सिकुड़ता जा रहा है। हाल ही में बीबीसी ने एक आर्टिकल पब्लिश किया था जहां पे उन्होंने ये बताया कि 400 साल के इतिहास में इस वक्त यूके की आर्मी सबसे ज्यादा छोटी है। यहाँ पे आप देखोगे इस तरीके से इनकी आर्मी का साइज सिकुड़ रहा है। 2012 के आसपास यहाँ पर 1 लाख सोल्जर थे, अब गिर गिर के यहाँ पर यूके की आर्मी में है सिर्फ 70,000 के आसपास सोल्जर्स। सो एग्जाम पर्सपेक्टिव से याद रखना ये बात कि यूके और इंडिया की जो आर्मी एक्सरसाइज है इसका नाम है अजय वॉरियर। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पे यह पूछ रहा है कि संप्रीति, संप्रीति एक जॉइंट military exercise है जो कंडक्ट की जाती है किन दो देशों के बीच में। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। मैं चाहता हूं एक बार वीडियो पॉज करके इस क्वेश्चन को आप अटेम्प्ट कर ले। नाउ सही उत्तर यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, इंडिया और बांग्लादेश आपस में कंडक्ट करते हैं संप्रीति जॉइंट military exercise. और मोस्ट रिसेंटली 2020 में इसका नौवां एडिशन हुआ था। नौवां एडिशन कहाँ पे हुआ था? In north eastern state of Meghalaya. इस युद्ध अभ्यास की शुरुआत तो हुई थी 2009 में, मगर तब ये प्लेटून लेवल पर थी। बाद में इसको अपग्रेड किया गया 2015 में और आज के समय ये एक कंपनी लेवल एक्सरसाइज है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि बांग्लादेश की सेना हाल ही में काफी हद तक न्यूज में भी थी, क्योंकि 2021 में जो रिपब्लिक डे परेड हुई है वहां पर बांग्लादेश की सेना ने पहली बार पार्टिसिपेट किया है और इंडिया की रिपब्लिक डे में पार्टिसिपेट करने वाला बांग्लादेश बना है तीसरा फॉरेन कंट्री। इससे पहले फ्रांस और यूएई भी पार्टिसिपेट कर चुके हैं इंडिया की रिपब्लिक डे परेड में। और बांग्लादेश की जो सेना है इसकी स्ट्रेंथ कितनी है? टोटल स्ट्रेंथ है इनकी 1,35,000। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में इनकी रैंक है फोर्टी फिफ्थ। तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से भारत और बांग्लादेश की military exercise संप्रीति। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि अल नगा ये युद्ध अभ्यास भारत करता है किस देश की सेना के साथ? ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, और ये जो गल्फ कंट्रीज वाले क्वेश्चन होते हैं रिगार्डिंग मिलिट्री एक्सरसाइज, ये काफ़ी मुश्किल होते हैं। <laughs> तो यहाँ पे जो सही उत्तर है ये है यहाँ पर option option A Oman. India और ओमान करते हैं अल नगा आर्मी एक्सरसाइज, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मोस्ट रिसेंटली ये युद्धाभ्यास हुआ था मार्च 2019 में इन ओमान। और ओमान देखो भारत के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है क्योंकि ओमान पहला जीसीसी कंट्री है। जीसीसी मतलब गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल, पहला जीसीसी कंट्री है जिसने प्रॉपर डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश किए थे इंडिया के साथ। अब तो हम देख रहे हैं with UAE, Saudi Arabia defence tie strong हो रहे हैं, मगर ओमान था पहला देश और इसलिए ओमान को हम कहते हैं वेस्टर्न एशिया में इंडिया का सबसे पुराना डिफेंस पार्टनर। यहाँ पे आप देखोगे ये है हमारा प्यारा भारत और यहाँ पे है ओमान। ओमान ने बाय the way अपना एक बंदरगाह अल डकम के नाम से इसका भी एक्सेस ओपन कर दिया है फॉर इंडियन नेवी। ये भी आप कह सकते हैं इंडियन नेवी का कुछ हद तक एक नेवल बेस ही बन गया है, हालांकि कंप्लीट जो इसकी अथॉरिटी है ये अभी भी ओमान के पास है। और एक क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा कि जो भी जीसीसी कंट्रीज हैं इनके नाम लिखो कमेंट सेक्शन में और ये भी बताओ कि जीसीसी के हेडक्वार्टर्स आपको कहाँ पर मिलेंगे। और हाँ, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में ओमान की रैंक क्या है? ओमान की रैंक है रैंक 72। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपसे यह पूछ रहा है कि भारत करता है joint military exercise bold Kurukshetra किस देश के साथ? ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। टफ क्वेश्चन है, अगर आपको पता नहीं है, पता नहीं तो सब क्वेश्चन टफ ही होते हैं। और सही उत्तर यहाँ पे है option option B is the right answer, B Singapore. Singapore के साथ इंडिया करता है बोल्ड कुरुक्षेत्र एक्सरसाइज। और यहाँ पे आप देखोगे ये 2019 की इमेजेस हैं क्योंकि आखिरी बार ये युद्ध अभ्यास 2019 में ही हुआ था। 2020 में बहुत सारी मिलिट्री एक्सरसाइज हो नहीं पाई बिकॉज ऑफ पेंडेमिक। तो 2019 की इमेज यहाँ पे आप देख पाओगे, ये ट्वीट है by the Indian Army. Indian Army और सिंगापुर की जो जॉइंट कमांड टैक्टिकल फोर्सेस हैं ये यहाँ पे कंडक्ट कर रही हैं ये युद्ध अभ्यास। और ये जो बोल्ड कुरुक्षेत्र है इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 2008 से और मोस्ट रिसेंटली ये हुआ है झांसी में। नाउ एक क्वेश्चन आपके माइंड में ये भी आएगा कि सिंगापुर तो यहाँ पे है, सिंगापुर एक्चुअली काफ़ी छोटा देश है। आप देखो आसियान देश तो है सिंगापुर, मगर साइज में बहुत ही ज़्यादा छोटा है सिंगापुर। तो इसकी ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में रैंक क्या होगी आप गेस करके देखिए। आप सरप्राइज होंगे ये जानकर कि ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में सिंगापुर की रैंक एक्चुअली ज़्यादा बेहतर है बांग्लादेश से। जी हाँ, बांग्लादेश यहाँ पे आप देख पाओगे, ये बांग्लादेश है, ये सिंगापुर है। इसका रीज़न ये है कि इवन दो इनकी आर्मी बहुत ही छोटी है, इनकी नेवी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इन्होंने अपनी नौसेना पे काफ़ी इन्वेस्टमेंट करी है, काफ़ी सबमरीन्स हैं इनके पास, वॉरशिप्स काफ़ी अच्छी हैं, इसलिए सिंगापुर आपको मिलेगा रैंक फोर्टीएथ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि युद्ध अभ्यास 2021, ये ऑब्वियसली एक इंडिया और यूएस का जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है, सबको पता है इसके बारे में, ये काफ़ी न्यूज़ में रहता है। आपको सिंपली यहाँ पर यह बताना है कि इसका जो लेटेस्ट एडिशन है 2021 में ये किस राज्य में हुआ था। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। Now सही उत्तर यहाँ पे है option option C is the right answer. Rajasthan में हुआ है युद्ध अभ्यास 2021 और यहाँ पे आप देख पाओगे इसकी शुरुआत हुई थी 2004 में और इसका लेटेस्ट एडिशन हुआ 2021 में इन राजस्थान। और यहाँ पे आप देख पाओगे कुछ इसकी इमेजेस हैं। यूएस की rank global fire power index में ऑब्वियसली रैंक वन है और आपको पता है कि ज्योग्राफिकली यूएस है कहाँ पे। तो अब हम बढ़ते हैं सीधा अगले प्रश्न की तरफ कि इंडिया कंडक्ट करता है जॉइंट Military Exercise, युद्ध अभ्यास हम करते हैं मैत्री के नाम से किस देश के साथ? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन और सही उत्तर यहाँ पे है option option B Thailand. Thailand के साथ इंडिया 2006 से करता आ रहा है जॉइंट Military Exercise मैत्री। और थाईलैंड देखो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है इंडिया के लिए। थाईलैंड बिम्स्टेक का भी पार्ट है, थाईलैंड ऑफ कोर्स एक आसियान देश भी है, मीकोंग गंगा कॉपरेशन का भी पार्ट है Thailand, Indian Ocean Rim Association का भी पार्ट है। बहुत ही अच्छा रिलेशन है दोनों कंट्रीज के। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये यहाँ पे है थाईलैंड और ये है इंडिया। अच्छा, ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में थाईलैंड की रैंक क्या हो सकती है, गैस करके देखिए। देखिए यहाँ पे सही उत्तर है एक बहुत ही ज़्यादा impressive 26। Global fire power index के हिसाब से नॉर्थ कोरिया से भी ज़्यादा ताकतवर देश है Thailand. Very important country indeed and a friend of India. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि tiger triumph bilateral tri service military exercise. Tri service का यहाँ पे मतलब है कि आर्मी, नेवी, एयरफोर्स तीनों यहाँ पर करते हैं पार्टिसिपेट। आपको ये बताना है कि tiger triumph tri service exercise India करता है किसके साथ। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। इजी क्वेश्चन है, बहुत न्यूज में था 2018-19 में। सही उत्तर यहाँ पे है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। जी हाँ, यूएस के साथ हमारे डिफरेंट टाइप के बहुत सारे युद्ध अभ्यास हैं। यूएस आप अगर इन प्रैक्टिकल टर्म्स देखो तो इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट डिफेंस पार्टनर है आज के समय। एक्चुअली आप कंपेयर कर सकते हो यूएस और फ्रांस दोनों को। और इस बार by the way tiger triumph पे फोकस किया गया था H A D R aspect पर। ये भी एग्जाम में आपसे पूछ सकते हैं ये क्या होता है एच ए डी आर। इसका मतलब होता है ह्यूमैनिटेरियन एड और डिजास्टर रिलीफ। कल को भूकंप आता है, सुनामी आती है, तो वहां पर भी दोनों कंट्रीज की जो मिलिट्री है ये प्रॉपरली आपस में काम कर पाए। और देखो ट्राई सर्विस एक्सरसाइज करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया ने इससे पहले इस टाइप का युद्ध अभ्यास किया था सिर्फ रशिया के साथ। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जॉइंट Military Exercise काज इंद, ये एक एनुअल इवेंट है भारत और किस और देश के बीच में। ये हैं यहाँ पे आपकी ऑप्शंस काज इंद, और सही उत्तर यहाँ पे ऑप्शन डी बिल्कुल भी नहीं है। सही उत्तर यहाँ पे है option C Kazakhstan. India Kazakhstan की Military Exercise काज इंद। और यहाँ पे आप देख पाओगे इसका पहला एडिशन हुआ था 2016 में, काफ़ी रिसेंट है ये। उसके बाद से हम देख रहे हैं कि ऑलमोस्ट हर साल ही हो रही है। इस बार पेंडेमिक की वजह से हो नहीं पाई और 2019 में हुआ था इसका चौथा एडिशन। और कजाकिस्तान यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं मैप में, यह है एशिया का मैप और यहाँ पे है कजाकिस्तान। कजाकिस्तान है दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक देश। लैंड लॉक देश उसको कहते हैं जिसको किसी भी ओशन का डायरेक्ट एक्सेस नहीं है। तो इसलिए कजाकिस्तान को कहा जाता है दुनिया का सबसे बड़ा लैंड लॉक्ड देश और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में कजाकिस्तान की रैंक है 62। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नोमैडिक एलिफेंट बहुत अच्छा नाम है मेरा। आई थिंक ओवरऑल सब युद्ध अभ्यास की अगर हम बात करें तो सबसे बढ़िया नाम मुझे लगता है नोमैडिक एलिफेंट। आपको कौन सा लगता है ये भी शेयर करिएगा in the comment section below. Now now nomadic elephant युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच में होता है ये आपको यहाँ पर बताना है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option, option D, India Mongolia is the right answer. ठीक है, इंडिया मंगोलिया है यहाँ पर सही उत्तर। चौथा एडिशन नोमैडिक एलिफेंट का हुआ था अक्टूबर 2019 में इन हिमाचल प्रदेश। उसके बाद ऑफ कोर्स पेंडेमिक आ गया और यहाँ पे आप देख पाओगे ये यहाँ पे आपको दिखेगा मंगोलिया। अच्छा, मंगोलिया कजाकिस्तान दोनों में से ज़रा स्ट्रॉन्ग कौन है? देखो मंगोलिया एक्चुअली आप सरप्राइज होंगे जानकर, मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही कमज़ोर देश है। सिंगापुर की रैंक आपको याद होगी ये थी 40, मंगोलिया की ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में रैंक है एक बहुत ही ज़रा ख़राब 101। इसलिए आपने देखा होगा काफ़ी बार चाइना इनको बुली भी करता है, काफ़ी बार इनको ब्लॉकेड कर देगा क्योंकि इनके पास कोई मिलिट्री स्ट्रेंथ है नहीं। इंडिया कोशिश कर रहा है कि भविष्य में हम इनको मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करें और मैं उम्मीद करता हूँ, ऑनेस्टली मैं उम्मीद करता हूँ कि भविष्य में हम लोग ब्रह्मोस, आकाश मिसाइल्स, वेरियस टाइप के वेपन्स हम ये एक्सपोर्ट करें मंगोलिया देश को। तो अभी के लिए याद रख लेना nomadic elephant between India and Mongolia. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि जॉइंट Military Exercise एक्यूवेरिन ये कंडक्ट की जाती है भारत और मालदीव्स के बीच में। ये एक्सरसाइज किस साल शुरू हुई थी ये यहाँ पे आपको बताना है। और ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। टफ क्वेश्चन है, मुझे पता नहीं कितने लोग सही कर पाएंगे, ऑनेस्टली मुझे पता नहीं है, बट सही उत्तर यहाँ पे है option, option C is the right answer. 2009 में शुरू हुई थी एक्यूवेरिन Military Exercise और यहाँ पे मालदीव्स और भारत की थल सेना करती है पार्टिसिपेट। एक्यूवेरिन का मतलब होता है फ्रेंड्स इन मालदीवियन, मतलब के देवी ही लैंग्वेज। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इसका जो 10वां एडिशन हुआ था ये हुआ था पुणे महाराष्ट्र में इन 2019। ये युद्ध अभ्यास बाय the way काफ़ी लंबा होता है, 14 दिन तक ये लास्ट करता है। और मालदीव्स की लोकेशन यहाँ पे आप देख पाओगे, ये यहाँ पे इंडिया, ये श्रीलंका और यहाँ पे है Maldives. Global fire power index में क्या मालदीव्स की रैंक है? तो इसका आंसर है नहीं। इस इंडेक्स में आखिरी जो रैंक मिली है ये है 139 और ये है भूटान की। तो मालदीव्स उससे भी काफ़ी नीचे है, मगर स्ट्रेटेजिकली बहुत ही इंपॉर्टेंट देश है, तो इसके बारे में याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आपको बताना है कि युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार ये कौन से दो देश आपस में करते हैं। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और अगर आप करंट अफेयर्स फॉलो करते हैं तो this should be very very easy question, क्योंकि सही उत्तर यहाँ पे है option, option A obviously India और यूएसए, अगेन यूएसए।
लगातार आप देखो एक के बाद एक, टाइगर ट्रायम्फ, फिर युद्ध अभ्यास अलग से होता है, उसके अलावा वज्र प्रहार भी होता है। वज्र प्रहार में देखो हम फोकस करते हैं कि जो स्पेशल फोर्सेस हैं वो आपस में पार्टिसिपेट करें। अब इंडिया की तरफ से जो हमारी स्पेशल फोर्सेस जाती हैं वो एक्चुअली आती है इंडियन आर्मी के अंडर। और मोस्ट रिसेंटली आप अगर देखो तो अक्टूबर 2019 में भी एक 45 member special forces team of the Indian army इसने पार्टिसिपेट किया था यूएस के साथ। और ये एक्सरसाइज 2019 में कहाँ पे हुई थी? ये हुई थी सिएटल में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से। बाकी डिटेल्स आपको पता ही है, यूएस कहाँ पे है, रैंक क्या है, nothing more to say about that. तो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि जॉइंट Military Exercise धर्म गार्डियन, ये भी काफ़ी अच्छा नाम है धर्म गार्डियन, ये एक एनुअल एक्सरसाइज है किन दो देशों के बीच में? इंडिया और दूसरा देश कौन सा है यहाँ पर? दूसरा देश है यहाँ पे option option B Japan is the right answer. India और जापान की Military Exercise है धर्म गार्डियन। आर्मी यहाँ पे पार्टिसिपेट करती है प्राइमरली। और सबसे पहले ये युद्धाभ्यास हुआ था 2018 में, आखिरी बार ये हुआ था नवंबर 2019 में। और जापान की अगर हम बात करें तो इंडिया के बाद सीधा अगले स्पॉट पे है इंडिया का बहुत ही फ्रेंडली कंट्री जापान। जापान की यहाँ पर रैंक है फिफ्थ, यहाँ पे आप देखेंगे। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि भारत और फ्रांस की आर्मी एक्सरसाइज शक्ति ये कंडक्ट की जा रही है किस साल से, किस साल में पहली बार शक्ति एक्सरसाइज कंडक्ट करी गई थी? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन। और ये क्वेश्चन सबसे टफ होते हैं और सही उत्तर देखो यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन सी 2011 है यहाँ पर सही उत्तर। 2011 आप अगर देखें तो बहुत ही ज़्यादा मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट साल था। इसी साल हमने डिसाइड किया कि इंडिया फ्रांस का एक प्रॉपर स्पेस कोऑपरेशन होगा, सैटेलाइट्स लॉन्च करेंगे। और इसी साल से आप कह सकते हैं फ्रांस ने धीरे धीरे दूरी बनानी स्टार्ट कर दी फ्रॉम पाकिस्तान। तो याद रखिएगा 2011 में हुई थी पहली बार शक्ति Military Exercise. बाकी अगर हम बात करें तो ऑफकोर्स फ्रांस के साथ हमारी नेवल एक्सरसाइज होती है, एयरफोर्स एक्सरसाइज भी होती है, मगर वो बाकी वीडियोस में अलग से डिस्कस करेंगे। और फ्रांस बाय the way यहाँ पे आप देख पाओगे फ्रांस की जो रैंक है ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में ये क्या है, ये है सेवन्थ। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इंडिया उज्बेकिस्तान की जॉइंट आर्मी एक्सरसाइज दुस्तलिक ये कंडक्ट की जा रही है किस साल से? तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी, जी हाँ 2019 से। ये मैंने इसलिए पूछा क्योंकि बहुत न्यूज़ में था, ये आपको पता होना चाहिए। 2019 में इंडिया और उज्बेकिस्तान जो एक सेंट्रल एशियाई देश है, इन दोनों देशों ने शुरू करी है आर्मी एक्सरसाइज दुस्तलिक। और उज्बेकिस्तान यहाँ पे आप देख पाओगे, ये यहाँ पे है उज्बेकिस्तान, ये भी है एक लैंडलॉक्ड कंट्री और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के हिसाब से इसकी रैंक है 51। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि जॉइंट Military Exercise मित्र शक्ति ये एक एनुअल इवेंट है इंडिया और किस और देश के बीच में, ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। और सही उत्तर यहाँ पे क्या है? सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन Option B Sri Lanka is the right answer. Sri Lanka और इंडिया के बीच में होती है मित्र शक्ति एक्सरसाइज। 2019 में हुआ था इसका सातवां एडिशन और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के हिसाब से श्रीलंका की रैंक है 79। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आपको बताना है कि इंडिया नेपाल का जो युद्ध अभ्यास है सूर्य किरण, ये कंडक्ट किया जा रहा है किस साल से, किस साल में इसकी शुरुआत हुई थी। और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन सी 2006 से। जी हाँ, 2006 में इसकी शुरुआत हुई थी। अब तो खैर 2017 से नेपाल ने चाइना के साथ भी एक युद्ध अभ्यास करना स्टार्ट कर दिया है, मगर इंडिया के साथ इन्होंने शुरू करी थी एक Military Exercise 2006 में। और हाल ही में अगर हम देखें सबसे लेटेस्ट एडिशन 2019 का इसका हुआ था इन नेपाल, और उससे पहले जो था तेरहवां एडिशन ये हुआ था उत्तराखंड में। अब हम वेट कर रहे हैं इसके फिफ्टींथ एडिशन की। और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के हिसाब से नेपाल की रैंक क्या है? नेपाल की रैंक है एक बहुत ही ज़्यादा खराब 119, मंगोलिया से भी काफ़ी पीछे। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं युद्ध अभ्यास हैंड इन हैंड, ये एक युद्ध अभ्यास है इंडिया का किस कंट्री के साथ? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option, option B China is the right answer. हालांकि काफ़ी ऑकवर्ड है, इसकी शुरुआत हुई थी काफ़ी साल पहले 2007 में, फिर इसको कई सालों तक किया नहीं गया, फिर 2013 में एक बार ये युद्ध अभ्यास हुआ और मोस्ट रिसेंटली ये युद्ध अभ्यास हुआ था 2019 में। अब गलवान वैली इंसिडेंट के बाद ये युद्ध अभ्यास हम फिर से करेंगे या नहीं करेंगे वो देखना होगा, मगर लास्ट टाइम ये युद्ध अभ्यास हुआ था 2019 में इन मेघालय। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये आर्टिकल है 2019 का। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि इंडिया रशिया की जो जॉइंट आर्मी एक्सरसाइज है इंद्र, ये कंडक्ट की जा रही है किस साल से? और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन, ऑप्शन डी 2003 से इंडिया और रशिया कंडक्ट कर रहे हैं ये एक्सरसाइज। ये भी एक्चुअली है एक tri service exercise tiger triumph की तरह। यहाँ पर नेवी, आर्मी, एयरफोर्स तीनों पार्टिसिपेट करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। और इसका मोस्ट रिसेंट एडिशन हुआ था इन दिसंबर 2019 in the state of Uttar Pradesh. So आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं कि गरुड़ शक्ति ये एक बायलैटरल एक्सरसाइज है स्पेशल फोर्सेस ऑफ आर्मीज की किन दो देशों के बीच में? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है option, option B Indonesia. India और इंडोनेशिया की जॉइंट Military Exercise है गरुड़ शक्ति। और ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स के हिसाब से इंडोनेशिया की रैंक है एक बहुत ही ज़रा इंप्रेसिव सिक्सटीन्थ। सो आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं लेमाइट, ये एक बायलैटरल युद्ध अभ्यास है इंडिया और किस और देश के बीच में? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस और सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी इंडिया और सेशल्स। सेशल्स के बारे में मैं आपको पचासी बार बता चुका हूँ।
इंडियन ओशन में ये एक देश है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है भारत के लिए। बहुत ही लंबे समय से हम कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे हमें मिले एक मिलिट्री बेस। और लिमाइट बाय द वे इसका मतलब क्या है? इसका मतलब होता है दोस्ती in Creole. Creole local dialect है सेशल्स। ये भी आपसे पूछ सकती हैं कि क्रियोल किस देश में बोली जाती है, तो आंसर होगा इसका सेशल्स। और सेशल्स भी आपको नहीं मिलेगा ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स पे, काफ़ी छोटा देश है, टापू का ग्रुप है ये, तो it is not really available there. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। यहाँ पे आपसे पूछ रहे हैं जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज खंजर ये कंडक्ट की जाती है किन दो देशों के बीच में? ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस। खंजर, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन ऑप्शन डी, इंडिया और किर्गिस्तान। किर्गिस्तान मैं आपको अगर दिखाऊं, यहाँ पे आपको दिखेगा, ये यहाँ पे है किर्गिस्तान, ठीक है। ये कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, तीनों के साथ हम करते हैं आर्मी की एक्सरसाइज, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और इसका जो लेटेस्ट एडिशन था ये हुआ था मार्च 2018 में, इसका पांचवा एडिशन खंजर 5। और कुछ और यहाँ पे ऑनरेबल मेंशंस हैं, हालांकि इनके एग्जाम में आने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि ये कई सालों में एक बार होती है। कुछ यहाँ पे कंटिन्यूटी है भी नहीं कि इंडिया यहाँ पे लगातार पार्टिसिपेट करे भी, तो इनके आने के चांसेस काफ़ी कम है। मगर जान लो, एक तो है एससीओ पीस मिशन जहाँ पे इंडिया ने पार्टिसिपेट किया था 2018 में। यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान की जो आर्मी है उन्होंने पहली बार मिलकर एक युद्ध अभ्यास में पार्टिसिपेट किया था। और फिर 2019 की एक्सरसाइज है यहाँ पर रशिया की, तो सेंटर 2019 ये भी हुई थी इन रशिया। ये है एंड इस वीडियो का। उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिला होगा। पीडीएफ जो है इस पूरे लेक्चर की आपको कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में और मेरा जो टेलीग्राम चैनल है दोनों जगह मिल जाएगी। So this is right now the end of the video. Thanks for listening and as always God bless you all.